Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2024 Paper 1 के बेस्ट प्रिपरेशन के लिए 20 Most Repeated Topics की लिस्ट आज मैं लेकर आई हूँ, जो कि स्टूडेंट्स प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन को अच्छे से एनालाइज करने के बाद ही निकाली गई है। ओके, सो ये 20 ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि आपके सेट एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। कुछ भी हो जाए बस आपको ये 20 टॉपिक्स बिल्कुल मिस नहीं करने हैं। सो, सबसे पहले हम शुरू करेंगे टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट से। सो टीचिंग एप्टीट्यूड में एक टॉपिक है लेवल्स ऑफ टीचिंग। इस टॉपिक में से जरूर एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। सो तीन लेवल्स हैं, सिर्फ वो लेवल्स के नाम आपको नहीं पढ़ने हैं, इसके अलावा डिटेल में पढ़ना है कि किस लेवल की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, कौन से लेवल के लिए क्या कीवर्ड है, क्योंकि कीवर्ड से ही आप लेवल्स ऑफ टीचिंग को पहचान सकते हो। ठीक है, डोंट वरी, ये सब कुछ मैंने पढ़ाया है और आगे भी हम एग्जाम से पहले वापस पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ब्लूम्स टेक्सोनॉमी। ब्लूम्स टेक्सोनॉमी का मतलब होता है ब्लूम का वर्गीकरण। सो ब्लूम का वर्गीकरण का लेवल जो है, इसके अंदर आपके पास कुछ स्टेप्स आ जाते हैं, वो आपने जरूर पढ़ने हैं। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इवैल्यूएशन, यानी कि मूल्यांकन। सो मूल्यांकन के डिफरेंट टाइप्स होते हैं। जो भी बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं उन्होंने बहुत अच्छे से ये चीजें पढ़ी होंगी, तो उनके लिए तो मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि आपको ये सब आता ही है। ठीक है, तीन टॉपिक्स हो गए। फोर्थ टॉपिक पर जाने से पहले आपको बता दूं स्टूडेंट्स, एग्जाम को qualify करने के लिए एक स्मार्ट तरीका आपको फॉलो करना चाहिए। खासतौर पर Paper 1 में अगर आप लोग 80 प्लस स्कोर करना चाहते हो तो हम आपके लिए कंप्लीट कोर्स लेकर आए हैं, जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से प्रिपेयर किया गया है। एग्जाम से पहले 100% सिलेबस कवरेज की श्योरिटी मैं देती हूँ। आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ आपको topic wise MCQs and PYQs भी रिवाइज करवाए जाएंगे, ताकि आपको पता चले कि जो आपने पढ़ा है उसमें से कैसे क्वेश्चंस आते हैं। ओके, रिवीजन के लिए mock test and MCQ question bank भी है, जिसमें से guaranteed as it is questions आते ही हैं। सो एटीन्थ अप्रैल से हमारा एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, सॉरी एट्थ अप्रैल से हमारा एक नया बैच इसमें स्टार्ट हो रहा है, जो कि आपको जरूर ज्वाइन करना चाहिए। बस गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए। फ्री वीडियोस देखनी है तो ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड करके आप स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। इसके कंटेंट पर जब जाओगे तो फ्री डेमो वीडियोस हैं, कंप्लीट कोर्स है मेरा। यहाँ पर इस कोर्स के साथ मैं आपको श्योरिटी दे रही हूँ कि आपको इसके बाहर से एक्स्ट्रा कोई भी बुक लेने की जरूरत नहीं है, एक्स्ट्रा कोई मॉक टेस्ट के लिए पैसे देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है। पिछली बार भी बहुत बच्चों ने सिर्फ इसी कोर्स में से एग्जाम को qualify किया है एंड जरूर आप सभी को भी ये कोर्स एग्जाम qualify करने में मदद करेगा। देखिए मॉक टेस्ट भी है दोनों लैंग्वेजेस में, जिससे कि आपको कोई भी दिक्कत कभी नहीं आएगी क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढने में। आप बस गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हो। सो, इसी के साथ हमारा फोर्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिसर्च एप्टीट्यूड पर आते हैं हम।
ओके, सो रिसर्च एप्टीट्यूड का फोर्थ टॉपिक है टाइप्स ऑफ रिसर्च, जिसमें आपको qualitative, quantitative, action research, applied research पढ़ना है। इसके लिए सजेशन ये रहेगा मेरा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लो, वो काफी हैं। ठीक है, अब देखो स्टूडेंट्स, अभी इस वीडियो में तो मैं सिर्फ ट्वेंटी टॉपिक्स बताने वाली हूँ, लेकिन हर यूनिट के अलग-अलग अगर एनालिसिस करके आपको डिटेल्स चाहिए तो ये टेलीग्राम पर ग्रुप है, तो टेलीग्राम पे ये वाला ग्रुप आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसमें मैं detail analysis, previous year exam के एग्जामिनेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब चीजें शेयर करती हूँ, तो इसको आप ज्वाइन जरूर कर लीजिए। आपके कोई भी डाउट होंगे वो भी आप मुझसे शेयर कर सकते हो इधर। ठीक है, सो फिफ्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा रिसर्च एप्टीट्यूड में ही स्टेप्स ऑफ रिसर्च। अब स्टेप्स ऑफ रिसर्च में आपको सिर्फ ये सात आठ स्टेप्स याद नहीं रखने हैं। स्टेप्स ऑफ रिसर्च के अंदर एक टॉपिक आता है आपका सैम्पलिंग। तो सैम्पलिंग एक ऐसा टॉपिक है जिसके अंदर दो और टाइप्स आते हैं, वो भी आपको पढ़ने हैं, probability and non probability sampling. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद छठा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है स्टेप्स के अंदर ही है, जो कि है हाइपोथीसिस यानी कि परिकल्पना। सो, परिकल्पना को कैसे टेस्ट किया जाता है, कैसे चेक किया जाता है, इसके कितने टाइप्स होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये जो कंप्लीट कोर्स है, ग्लोबल ऑनलाइन ऐप है, इसमें सब कुछ मैंने प्रोवाइड करवाया है एंड लाइव क्लास में भी हम करेंगे एग्जाम से पहले, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, सो रिसर्च एप्टीट्यूड के एक और लास्ट टॉपिक मैं बताना चाहती हूँ जो कि है रिसर्च एथिक्स यानी कि रिसर्च की नैतिकताएं। तो ये टॉपिक्स हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स अब अगली यूनिट है हमारी कम्युनिकेशन। सो कम्युनिकेशन में आपको टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन पढ़ना है, जिसमें कि आपके पास non verbal communication, verbal communication आता है, मास कम्युनिकेशन आता है, ये सब पढ़कर जाना है। ओके, इसके अलावा कम्युनिकेशन में है बैरियर्स ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन, ये आपका नाइन्थ टॉपिक आ गया। Okay, tenth most important section शुरू करते हैं जो कि है आपका logical reasoning. So logical reasoning का एक ही टॉपिक बताऊंगी, uh, ये है classical square of opposition. Classical square of opposition जिसमें कि हम ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है। एंड uh, इसके अलावा लॉजिकल uh, रीजनिंग में मेरा यही सजेशन है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लो इस यूनिट के। ये पूरी यूनिट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के जरिए करोगे तो ही एक बेस्ट आपके लिए माना जाएगा, ठीक है, क्योंकि थियोरी पढ़ के पता नहीं चलता कि क्या हम पढ़ रहे हैं, क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं। देन आते हैं अपने इलेवेंथ टॉपिक पर। इलेवेंथ टॉपिक है मैथ्स से रिलेटेड। सो मैथ्स में आप लोगों को एवरेज जरूर पढ़कर जाना है, ठीक है, आप लोगों को परसेंटेज जरूर पढ़कर जाना है और साथ ही आप लोगों को रेशियो वाले क्वेश्चन जरूर पढ़ने हैं। तो ये तीन चीजें आपकी जब मैथ में आ जाएंगी तो डायरेक्टली मैथ के साथ साथ आपका यूनिट नंबर सेवन जो है डेटा इंटरप्रिटेशन, उसको भी ये चीजें क्लियर कर देती हैं, ठीक है। फोर्टीन्थ नंबर पर आईसीटी में मैं आपको बताती हूँ टॉपिक जो कि है मेमोरी, ठीक है। Memory hierarchy, GB, MB, KB, ये सबको अरेंज करना है, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है ये पढ़कर जरूर जाना है आप लोगों को। फिफ्टींथ नंबर पर आईसीटी से रिलेटेड कुछ फुल फॉर्म्स हैं, तो अब फुल फॉर्म्स इंटरनेट पे सर्च करोगे तो हजारों लाखों के हिसाब से मिल जाएंगी। तो जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो एग्जाम से पहले ज़रूर करवा दूंगी यूट्यूब पर भी, तो आपने वो फुल फॉर्म्स भी पढ़ लेनी है। एंड अगर फुल फॉर्म्स की PDF चाहिए डायरेक्टली तो वापस कह रही हूँ इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, जो भी डाउट्स हैं वो बस आप पूछ सकते हो, मैं ज़रूर आप सबकी हेल्प करूंगी, ठीक है। Then ICT में हमारे पास एक और टॉपिक है नेटवर्किंग। नेटवर्क क्या होते हैं, ठीक है, नेटवर्क क्या होते हैं, इसमें गूगल क्रोम क्या होता है, फायरफॉक्स क्या होता है, ऐसे ऐसी कुछ छोटी छोटी सी टर्म्स हैं वो हम लोग पढ़ेंगे। सेवनटीन्थ नंबर पर पीपल एंड एनवायरनमेंट आ जाता है, जिसमें कि है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स और मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स, ठीक है। Then we have eighteenth number वाला टॉपिक। एटीन्थ नंबर पर आपको प्रोटोकॉल्स पढ़कर जाने हैं, जिसके अंदर क्योटो प्रोटोकॉल है, पेरिस एग्रीमेंट है, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसेस के लिए कौन सा प्रोटोकॉल होता है ऐसे पूछा जाता है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमारे पास होता है। तो ऐसे प्रोटोकॉल्स पीपल एंड एनवायरनमेंट में आते हैं जो कि आपको पढ़कर जरूर जाने ही है। नाइनटीन नाइनटीन्थ टॉपिक यहाँ पर लिख रही हूँ। सो हायर एजुकेशन में एक फेवरेट टॉपिक है NEP twenty twenty, national education policy 2020, okay. And साथ ही हायर एजुकेशन के लिए आप लोगों को एंशिएंट यूनिवर्सिटीज पढ़कर जानी है, जैसे कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी कब और कहाँ पर बनी थी, ठीक है, ये इस तरीके से आपने पढ़ लेना है। सो, जैसे तक्षशिला यूनिवर्सिटी, ठीक है, इसके अलावा नालंदा यूनिवर्सिटी कब बनी थी, क्या इंपॉर्टेंस है, वो सब चीजें आपने पढ़नी है एग्जाम के लिए। इन 20 टॉपिक्स में से क्वेश्चन आएंगे ही। तो देखो स्टूडेंट्स, ये 20 टॉपिक मैंने बता दिए, हर टॉपिक में से एक क्वेश्चन भी अगर आता है तो 20 क्वेश्चंस तो आपके यहीं पे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। 40 नंबर तो आपने 100 में से पक्के कर लिए अगर आप ये टॉपिक पढ़ लेते हो, ठीक है। सो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी मैं जरूर दूंगी and already theory sessions app पे है, उनको भी स्ट्रिक्टली आप लोगों ने फॉलो कर लेना है। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.